Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
YouTube पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे। इस वक्त भारत में ये बहस अपने ज़ोरों पर है कि ईरान की Chabahar पोर्ट से भारत को निकाल दिया गया। हत्ता कि भारत का मीडिया भी ये बात बड़ी शिद्दत से कर रहा है और बड़े दुख का इजहार कर रहा है, और वो मीडिया भी जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का सपोर्टर है, वो भी ये बात कर रहा है कि ये एक तरह से क्या भारत की डिप्लोमेसी का फेलियर है या भारत की पॉलिसीज़ का फेलियर है जो भारत को ईरान की Chabahar पोर्ट के प्रोजेक्ट से निकाल दिया गया। और ये भी एनालाइज किया जा रहा है कि इससे भारत को काफ़ी नुकसान होगा। सेंट्रल एशिया तक जो भारत की ट्रेड बहुत आसानी से इस Chabahar पोर्ट की वजह से हो सकती थी, बलूचिस्तान और पाकिस्तान के सर पर भारत एक तरह से बैठ सकता था, वो भी मुमकिन नहीं रहा। तो देखने वाली बात यह है कि क्या वाकई ही भारत को निकाल दिया गया है। जो मीडिया की इस वक्त की लैंग्वेज है भारत के ऑल अक्रॉस बोर्ड, वो ये कह रहे हैं कि ड्रॉप कर दिया गया। लेकिन तस्वीर का दूसरा रुख भी है, वो ये कि क्या भारत स्ट्रेटेजिकली खुद निकला है, बल्कि उसको निकाला नहीं गया? क्योंकि भारत का जो स्ट्रेटेजिक अलायंस है अमेरिकन्स के साथ, ऑस्ट्रेलियंस के साथ, और वो जो क्वाड का एक है, और साउथ चाइना सी का जो मामला है और इंडो पैसिफिक ओशन का जो मामला है, उसकी बड़ी स्ट्रैटेजी के लिए शायद भारत के लिए मुमकिन नहीं रहा था कि Chabahar पोर्ट में रहे। उसका एक सबब ये भी था कि ईरान पर भी ट्रस्ट करना बहुत मुश्किल है, अनप्रिडिक्टेबल है ईरान भी। अभी भारतीयों ने और दुनिया भर ने रिसेंटली देखा कि ईरान ने ऊपर तले भारत को कश्मीर पर और सीएए के हवाले से लेक्चर देना शुरू कर दिए थे ईरान ने भारत को। तो उससे ये बात सामने आ रही थी कि वो तल्लुकात नहीं रहे, क्योंकि ये बात भी अपनी जगह तय है कि भारत ईरान के साथ अमेरिकन सैंक्शंस के बावजूद बिज़नेस करता रहा, उनसे तेल लेता रहा, लेकिन जब से भारत की शराकतदारी और स्ट्रेटजिक अलायंस अमेरिका से बहुत बढ़ गया है और जब से अमेरिका ने न्यू सैंक्शंस लगाई हैं, उसके बाद भारत के लिए शायद मुमकिन नहीं था कि वो अपनी शराकतदारी को कायम रख सके। भारत की अपोजिशन की कुव्वतें और अपोजिशन का हामी मीडिया और पुराने पॉलिसियों के जो दिलदादा हैं वो कहेंगे कि भारत हमेशा नॉन अलाइन मूवमेंट का हिस्सा रहा। मुमकिन था भारत के लिए कि वो अमेरिका के साथ भी चलता रहता और ईरान के साथ भी चलता रहता। मेरी हम्बल ओपिनियन के मुताबिक अब ऐसा मुमकिन नहीं था, इसलिए कि भारत का जो अब रिलेशनशिप यूरोपियन यूनियन और अमेरिका के साथ बढ़ता चला जा रहा है, स्ट्रेटजिक अलायंस के हवाले से भी, कारोबारी शराकतदारी के हवाले से भी, मुमकिन नहीं था भारत का कि वो ईरान के साथ अपनी पार्टनरशिप को बरकरार रखता। और फिर उसके साथ साथ ईरान की अपनी अनप्रिडिक्टेबिलिटी भी है। जैसा कि मैंने कहा, ईरान पर ट्रस्ट नहीं किया जा सकता किसी भी हवाले से, तो ईरान की अपनी अनप्रिडिक्टेबिलिटी भी है कि वो चीन की तरफ जा रहा था, चूँकि चीन की तरफ से उनको खुले पैसे की ऑफ़र थी। जैसा कि इतलात आ रही हैं, ख़बरें आ रही हैं कि 400 बिलियन डॉलर चाइना वहाँ नेक्स्ट 25 इयर्स में इन्वेस्ट करना चाहता है। चाइना ने जहाँ जहाँ कहीं भी इन्वेस्टमेंट की, चाहे वो श्रीलंका की बात हो, मालदीव की बात हो, अफ्रीका की बात हो, इवन पाकिस्तान की बात हो, उसके अच्छे नताइज उन मुल्कों के लिए नहीं निकले। इंडोनेशिया, मलेशिया तो अब इंटरेस्टेड ही नहीं है चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी की इन्वेस्टमेंट लेने के लिए। श्रीलंका से बाहर निकले, मालदीव से चाइनीज़ को बड़े तरीके से कंट्रोल किया गया। ईरान के पास चूँकि ऑप्शन कोई नहीं है, दीवार के साथ लगा हुआ मुल्क है ईरान। क्या चाइना की जब एक्सपेंशनिज्म की बात होगी या जब कभी फ्यूचर में टेरिटोरियल क्लेम्स की बात होगी चाइना की तरफ से, तो क्या ईरान उस पर काबू कर लेगा? मेरा ख्याल है ईरान इस स्टेज पे वो बातें भी नहीं सोच रहा। ईरान का शायद यही ख्याल है कि अमेरिका दुश्मनी के मामले में उसके पास ऑप्शन कोई नहीं है, भारत उसके साथ ऑन बोर्ड रहा नहीं, तो क्यों ना हम ही इस खबर को फैला दें कि हमने ड्रॉप आउट कर दिया इंडिया को। लेकिन ये जो दूसरा पहलू है जिस पर मैं देख रहा हूँ, आप भी देखिए, भारत के लिए शायद ख़ुद भी कोई ऑप्शन नहीं थी कि वो ईरान के साथ चल सके। एक वजह स्ट्रेटजिक अलायंस और दूसरी वजह चीन के साथ उनका जाना। और अगर भारत उनके साथ लगा रहता ईरान के साथ, तो मैं दावे से कहता हूँ कि ईरान ने फिर भी बाज नहीं आना था चीन से पैसे लेने में, चीन चीन को इन्वॉल्व करने के लिए। तो जब ईरान ने लेटर और सूनर चीन को इन्वॉल्व करना ही था और फिर भारत का वहाँ पे रहना मुमकिन नहीं था, तो फिर शायद ये कड़वा घूंट भारत के लिए पीना ज़रूरी था कि वो ख़ुद ही इस प्रोजेक्ट से निकल जाएं। इसमें कोई शक नहीं कि भारत को इस शराकत दारी से निकलने की वजह से नुकसान भी होंगे, मगर दूसरी तरफ नुकसान ज़्यादा थे, स्ट्रेटजिक अलायंस के थे, यूरोपियन यूनियन और वर्ल्ड बैंक के साथ ट्रेड के थे। और अब ये बैटल फील्ड वो पार्ट जो है दुनिया का बनता चला जा रहा है। ईरान, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, बलूचिस्तान और भारत भी ऑफ कोर्स उसी रीजन में है। तो वो चीन की एक्सपेंशनिज्म जो है वो वहाँ फैलेगी, जिसको भारत ने ही कर्टेल करना है। भारत ही वहाँ का दूसरा बड़ा प्लेयर है। अभी हमने लद्दाख में ये देखा कि किस तरह भारत ने आफ्टर ऑल चाइना की बुलीज को, ब्लफ को दुनिया के सामने एक्सपोज किया। बहरहाल ये बात ठीक है कि भारत को इसका नुकसान हुआ है, लेकिन मैं फिर इसको कंक्लूड इन लफ्ज़ों में करूँगा कि भारत को उसका फ़ायदा भी होगा, क्योंकि भारत अनप्रेडिक्टेबल चाइना और अनप्रेडिक्टेबल ईरान के साथ चल भी नहीं सकता था। लिहाजा ये पहलू भी पेश नज़र रखना बहुत ज़रूरी है। आज के बिला तकल्लुफ़ तजज़िया में मैं बातचीत करूँगा अमेरिका में पेंडेमिक के सिलसिला में जो स्कूल खुलने की बात है वो, और वो जुड़ी हुई है बातचीत अमेरिका के इलेक्शन के साथ। चूँकि इलेक्शन ईयर है, अमेरिका में जो कुछ भी होगा इत्तफाकिया, accidental, planned, well planned, blunders, वो इलेक्शन 2020 के साथ ही जुड़ा हुआ है। यहाँ पर कनाडा में कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने भी माफ़ी मांगी, ये भी बात करेंगे। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान का एक वीडियो मैसेज टेलीविज़न पर था, जिसको यूट्यूब ने रिमूव कर दिया था। वो वीडियो मैसेज उनका अपने पाकिस्तानी कश्मीरी नैरेटिव के लिए था, वही जहादी नैरेटिव को सपोर्ट करना था, फ्रीडम को कोट अन कोट सपोर्ट करना था, वो यूट्यूब ने रिमूव किया। उस पर टेलीविज़न के लोगों ने यूट्यूब के साथ राब्ता किया, वो वीडियो बहाल हुआ। लेकिन उसके साथ साथ कश्मीर पर बना हुआ पाकिस्तान का एक और सॉन्ग जो हदीका कियानी ने और एक टर्किश सिंगर ने मिलकर गाया था, वो रिमूव कर दिया यूट्यूब ने। और हदीका कियानी और उनके पार्टनर सिंगर का कहना है कि वो अपने फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के लिए फ़ाइट करेंगे, मगर शायद यूट्यूब ने इसलिए निकाला कि उस वीडियो में इनडायरेक्ट जहादी कार्रवाइयों को सपोर्ट किया जाता था। इन सब बातों को साथ साथ लेकर चलते हुए मैं सबसे पहले आपको प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो का एक वीडियो क्लिप सुनाना चाहता हूँ, दिखाना चाहता हूँ, जिसमें उन्होंने वी वी ई नामी एक एनजीओ से अपने ख़ानदान की वाबस्तगी के सिलसिला में और अपनी वाबस्तगी के सिलसिला में कैनेडियन से माफ़ी मांगी। पहले ये वीडियो क्लिप देखिए और सुनिए, फिर मैं तबसरा करूँगा।
I made a mistake in not recusing myself immediately from the discussions, given uh, our family's history. And I'm sincerely sorry about not having done that. I got into politics to help people shape their country for the better. I've been youth critic uh, and youth minister for our government. And every step of the way, I've tried to create opportunities for young people to serve.
Almost एक बिलियन डॉलर की फंडिंग के साथ चलने वाली ये ऑर्गेनाइजेशन वी के नाम से, डब्ल्यू ई के नाम से, जिसमें प्राइम मिनिस्टर की स्टेप मदर और भाई भी इन्वॉल्व थे और वो ना सिर्फ बोलने की बड़ी बड़ी फ़ीसें लेते थे, तनख्वाहें भी लेते थे और प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो पर बहुत शदीद कड़ी तनकीद अपोजिशन की तरफ से, आवाम भी खुश नहीं, मीडिया में भी तनकीद हुई। तो प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने कैनेडियन से माफ़ी मांगी। इससे पहले भी वो कई बार माफ़ियाँ मांग चुके हैं, एथिक्स कमीशन के सामने भी पेश हो चुके हैं और अगर ये आ, किसी तरह से हेयरिंग में जाता है तो उनके लिए और मुश्किल होगा। तो बहरहाल माफ़ी मांगना एक अच्छा जेस्चर है, लेकिन आप मुसलसल गलतियाँ करते चले जाएं तो फिर माफ़ी मांगना भी एक ढोंग लगता है। उधर अमेरिका में पेंडेमिक की सूरत हाल बहुत गंभीर है, बहुत ही जो ऊपर को जाता हुआ ग्राफ है केसेस का, अगरचे वहाँ पर अमवात की जो रेट है वो पिछले अटैक से जो न्यूयॉर्क, पेंसिल्वेनिया और नॉर्दर्न स्टेट्स में हुआ था उनकी निस्बत बहुत कम है। ये इस वक्त साउदर्न स्टेट्स में ज़्यादा केसेस सामने आ रहे हैं, हज़ारों की तादाद में केसेस सामने आ रहे हैं, चालीस से पचपन हज़ार तक डेली केसेस सामने आ रहे हैं। और इसी बहस में इस वक्त अमेरिका में ये बहस भी साथ साथ चल रही है कि स्कूल्स को सितंबर यानी फॉल में ओपन कर दिया जाए। और अमेरिका में जो मीडिया हैं, दो बड़े मीडिया आउटलेट्स हैं, एक फॉक्स न्यूज़ नेटवर्क है और दूसरा सीएनएन और सीएनएन के साथ साथ एबीसी, एमएसएनबीसी इस तरह के बहुत सारे बड़े बड़े जाइंट्स आउटलेट्स हैं। फॉक्स एक काफ़ी बड़ा न्यूज़ नेटवर्क है, वो एक कंजर्वेटिव का है, बाकी सब के सब लिबरल या डेमोक्रेट्स के हैं। तो अमेरिका में जो सूरत हाल लगती है कि लगता है कि पूरे का पूरा मीडिया दो कैंपों में बटा हुआ है, कंजर्वेटिव्स की पॉलिटिक्स की बात करने वाले हैं या लिबरल की बात करने वाले हैं। मीडिया मीडिया अब रहा नहीं, न्यूयॉर्क टाइम्स भी लिबरल और डेमोक्रेट्स की सफ़ों में है। तो वो लगता है कि मीडिया अब डायरेक्ट पॉलिटिक्स में है और ज़ाहिर है मीडिया के इंटरेस्ट हैं वहाँ पे। तो ये कहना कि मीडिया इंडिपेंडेंट है अमेरिका में, अब ये बात बिल्कुल दुरुस्त नहीं, वो अपनी साइड लेते हैं। अभी रिसेंटली न्यूयॉर्क टाइम्स की एक एडिटर ने इस्तीफ़ा दिया ये कहकर कि मेरी बात चूँकि थोड़ी सी मुख्तलिफ होती है लेफ़्ट के ख्यालात से, तो वो मेरी सुनते नहीं, मुझे हरास करते हैं, मेरी बुलिंग करते हैं, तो she step down. तो ये है वहाँ की सूरत हाल। लेकिन इस सारी सूरत हाल के साथ साथ सदर ट्रंप ने चाइना पर अपनी जो तकरीर है वो सख्त की हुई है। अब एक्शन भी लेना शुरू कर दिए हैं उन्होंने हांगकांग के सिलसिले में। चाइना को ये मैसेज देते हुए हांगकांग के हवाले से जो स्पेशल किस्म की मराआत थी या जो स्पेशल एडजस्टमेंट थी, अकोमोडेशन थी, वो ख़त्म कर दी है। इससे पहले इंग्लैंड ने ख़त्म की थी। अब जो 5G net आ रहा है इंटरनेट का, उसमें इंग्लैंड ने भी ऐलान किया कि हम हवाई को उसमें नहीं रखेंगे। कनाडा शशोपंज का शिकार है। हवाई की जो चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हैं वो इस वक्त कनाडा में हाउस अरेस्ट हैं। अमेरिका उनकी वहाँ पर मुंतकिली होनी है, कोर्ट में मुकदमा चल रहा है। तो इस सारी सूरत हाल में सदर ट्रंप ने वाज़ेह तौर पर कहा कि वो क्यों चाइना के ख़िलाफ़ एक्शन लेते हुए हांगकांग की प्रिविलेजेस ख़त्म करना चाहते हैं। देखिए सदर ट्रंप का ये video clip.
Hong Kong will now be treated the same as mainland China. No special privileges, no special economic treatment, and no export of sensitive technology. In addition to that, as you know, we're placing massive tariffs and have placed very large tariffs on China. First time that's ever happened to China.
America में 2020 इलेक्शन का साल है। जैसा कि मैंने अभी कुछ देर पहले कहा था कि वहाँ जो कुछ भी हो रहा है, एक्सीडेंटल, इत्तफाकिया, प्लान्ड, वेल प्लान्ड ब्लंडर्स, वो सब इलेक्शन के साथ ही जुड़ा हुआ है। इत्तफाक से, बदकिस्मती से अमेरिका में ख़ास तौर पर ट्वेंटी ट्वेंटी जो है पेंडेमिक का भी बहुत बुरा साल है। पेंडेमिक अगरचे पूरी दुनिया में है, लेकिन अमेरिका सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाला मुल्क है और उसी पेंडेमिक के सिलसिला में ये बहस अमेरिका में भरपूर हो रही है कि रीओपनिंग होनी चाहिए, स्कूल को वापस आना चाहिए, स्कूल्स खुलने चाहिए। और जैसा कि मैंने अभी पीछे कहा कि लेफ़्ट का मीडिया कह रहा है कि स्कूल्स बंद रहने चाहिए, वो उनके पास एग्जैक्टली वही दलाइल हैं बंद रखने के लिए जो राइट के मीडिया के पास हैं या कंजर्वेटिव के मीडिया के पास हैं। वो ये कहते हैं कि स्कूल खुलने क्यों चाहिए। राइट का मीडिया कहता है स्कूल खुलेंगे तो बच्चे ज़्यादा इन इन्फेक्ट नहीं होते, बहुत कम चांस हैं। वो कहते हैं लेफ़्ट के मीडिया के बच्चे इन भी इन्फेक्टेड हो सकते हैं और बच्चों से ज़्यादा टीचर्स इन्फेक्टेड होंगे। तो पूरी कौम इस वक्त राइट और लेफ़्ट में बटी हुई है। अब राइट और लेफ़्ट मेरी ज़ाती राय में रहे नहीं कोई, अब वो राइट और रॉन्ग में ही बदल चुके हैं। या चलिए ये एक ज़रा स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट होगी मेरी तरफ से, वो अब रैशनल और इर्रेशनल में ही बटे हुए हैं। इस सारी सूरत हाल के साथ साथ अब हम साउथ एशिया की तरफ अगर वापस देखें तो वहाँ पर एक अहम जो पेशरफ्त है वो इमरान खान की एक तकरीर है, जिसमें उन्होंने कहा है, ज़िम्मेदारी डाली है कि पिछली जो सियासी हुकूमतें थीं उन्होंने 20 अरब डॉलर का कर्ज़ा उनके ऊपर छोड़ा है। ये वीडियो क्लिप देखिए इमरान खान का।
हमारी जब गवर्नमेंट आई तो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा खसारा 20 अरब डॉलर का खसारा था, जो पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ा था। तो उसका मतलब कि रुपए के ऊपर प्रेशर पड़ना था, क्योंकि डॉलर जब कम होते हैं तो इसका मतलब डॉलर की कीमत ऊपर चली जाती है, रुपया नीचे आ जाता है।
तो बहरहाल इमरान खान ने भी हस्ब मामूल, जैसा कि पॉलिटिक्स में अक्सर दुनिया भर में ब्लेम गेम का कार्ड खेला जाता है, वही खेला। बदकिस्मती से इमरान खान इकनॉमिकली, पॉलिटिकली किसी भी हवाले से कोई ख़ास डिलीवर नहीं कर सके। जितने वादे किए थे उनमें किसी पर अमल नहीं हो सका। उन वादों पर अमल ना हो सकना अपनी जगह पर एक नॉन डिलीवरेंस की निशानी है। इसके अलावा भी वो उन वादों के अलावा भी कुछ डिलीवर नहीं कर सके और पाकिस्तान की अवाम उनसे शदीद मायूस है। कश्मीर कार्ड वो खेलते रहते हैं, क्योंकि यही अब वो कार्ड है जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के काम आता है, जिसकी वजह से अवाम थोड़ा बहुत उनकी तरफ तवज्जो देते हैं। लेकिन मैं आपको सच बताऊं तो अब अवाम इस कश्मीर कार्ड की वजह से भी कोई ज़्यादा तवज्जो नहीं देते, चूँकि उनको ये पता है कि पाकिस्तान की ये जो कश्मीर की सो कॉल्ड फ्रीडम स्ट्रगल थी वो अब ख़त्म हो चुकी है, उसके गुब्बारे से हवा निकल चुकी है और अवाम कहती है कि हमें सिर्फ रोटी दे दो, इंसाफ दे दो। चूँकि आपने तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म पर ये वादा किया था इंसाफ मिलेगा, ना इंसाफ है, ना रोटी है, ना हमारे पास किसी किस्म के इंसानी हकूक़ हैं। लेकिन आप स्क्रीन पे जैसा कि देख सकते हैं कि यूट्यूब ने एक इमरान खान का जो वीडियो रिमूव हुआ था, जिसका मैंने पीछे जिक्र किया था, उसको फिर रीइंस्टेट किया है और ये कह के किया है कि thanks for your patience, the video was mistakenly taken down and is now back up, we are sorry this happened. चलिए, वो कश्मीर कार्ड के सिलसिले में इमरान खान का वो वीडियो तो बहाल हुआ, उसका कितना फ़ायदा इमरान खान को होगा ये तो हमें पता है कि बिल्कुल फ़ायदा नहीं होगा, मगर इस यूट्यूब के स्क्रीनशॉट को पाकिस्तान का सोशल मीडिया वो इस वक्त बढ़ा चढ़ा के पेश कर रहा है। उनके ख्याल में ये उनकी बहुत बड़ी जीत है, उनके ख्याल में ये यूट्यूब की माफ़ी शायद अब कश्मीर बन गया पाकिस्तान वाली सूरत हाल है। कश्मीर के हवाले से ही हदीका कियानी का एक जो सॉन्ग है जो उन्होंने एक टर्किश सिंगर के साथ गाया था, जिसमें उन्होंने अपने जज्बा हुर्रियत को और पाकिस्तान के कश्मीरी नैरेटिव को जगाते हुए इस गुलकारा ने पेश किया, वो वीडियो रिमूव हो गया है। यूट्यूब ने उसको रिमूव कर दिया, ये कह कर के इसमें का जो कंटेंट है वो यूट्यूब की पॉलिसीज़ के मुताबिक नहीं है। बहरहाल अंदर की इत्तलाआत ये भी हैं कि यूट्यूब को एहसास हुआ कि ये इस तरह के सॉन्ग्स डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जो जहादी प्रॉक्सी एक्टिविटीज़ हैं कश्मीर में उनको सपोर्ट करते हैं। हदीका कियानी, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, उन्होंने ये कहा है अपने इंस्टाग्राम पर कि our tribute to Kashmir was removed from YouTube a few hours ago, there seems to be freedom of expression issue. So वो इन चीज़ों को प्ले अराउंड कर रही है, वो कह रही है कि हम स्ट्रगल करेंगे और इनको वापस लेकर आएंगे अपने गाने को। सोशल मीडिया पे बहुत सारे रास्ते हैं, गाना वापस आ जाएगा। इस गाने के आ जाने से कश्मीर में कितनी फ्रीडम की जो फाइट है या जो सो कॉल्ड सॉलिडेरिटी की वो बात कर रही हैं, कितना उसका प्रैक्टिकल मुजाहरा होगा। मगर पाकिस्तान के जो मॉट स्कॉट सिंगर्स भी हैं और जो इस तरह के लोग भी हैं, वो भी अब कश्मीर कार्ड को अगर ना खेलें तो फिर कहाँ जाकर अपने गाने गाएं और फिर कहाँ जाकर अपने फ़न का जौहर दिखाएं। तो उनके फ़न का जौहर अल्टीमेटली इन्हीं मामलात पर खुलता है। बिला तकल्लुफ़ तजज़िया में आज हमने जो इस वक्त की दुनिया की सूरत हाल, ख़ास तौर पर जो हम साउथ एशियन से मुतलका है, साउथ एशियंस जो अमेरिका और कनाडा में बसते हैं उनसे जो मुतलका है, कनाडा और अमेरिका की जो टॉप की इस वक्त की ख़बरें हैं, उन सब पे मैंने कमेंट्री आपके साथ पेश की। आज की गुफ्तगू ताहिर गोरा के साथ देखने और सुनने का बहुत शुक्रिया।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
यूट्यूब पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।